नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं आशीष अभिनव। बिहार राजनीति में अभी कई क्लाइमैक्स बाकी है। एनडीए गठबंधन में जिन लोगों को उचित सम्मान नहीं मिला, उचित तरजीह नहीं मिला, अब सवाल है कि आखिर वैसे चेहरे जाएंगे किधर। करीब करीब सब कोई सेट हो रहा है तो बात मुकेश सहनी की करते हैं। मुकेश सहनी दो दिनों तक दिल्ली में उन्होंने खूब दौड़ लगाई, कहा जा रहा था और मीडिया गलियारे में खूब खबर चली कि सहनी की भारतीय जनता पार्टी से करीब करीब बातचीत हो चुकी है। लेकिन जैसे ही मुकेश सहनी पटना उतरे, ये इस बात का पता चल गया कि मामला सेट नहीं हुआ भारतीय जनता पार्टी के साथ और टाटा बाय बाय उनको कहना पड़ गया। आ, सर, अब क्या विकल्प खुला है? आ, सहनी नाव के साथ लालू का लालटेन जलाएंगे, थामेंगे दामन आरजेडी का? बड़ा दिलचस्प सवाल है। कई लोग हमारे आ, वीडियो सेक्शन में, लाइव सेक्शन में आकर के पूछते हैं कि सहनी किधर जाएंगे। अब तो 24 घंटे से 48 घंटे का वक्त बच गया है, क्या करेंगे सहनी? अकेले लड़ेंगे, कहां जाएंगे?
देखिए, वीआईपी होना इतना आसान भी नहीं। वीआईपी तो आप एक बार हो जाएंगे, लेकिन वीआईपी स्टेटस को बनाए रखने के लिए बहुत कुछ करना होता है। और राजनीति में मुकेश सहनी के साथ भी बिहार में यही हुआ। मुकेश सहनी एक तरीके से कहें तो राजनीति में तुनुक मिजाजी हैं, थोड़े थोड़ा सा भी मिजाज खराब होता है पाला बदल लेते हैं। खैर, अब जो बातचीत का सिलसिला है, बीजेपी से उनकी बातचीत चल रही थी, नो डाउट उनकी बातचीत चल भी रही थी, लेकिन उनके एक बयान से, या यूं कहें कि लगातार दिए जा रहे एक बयान से, बीजेपी की प्रदेश इकाई उनसे नाराज रहती है, बीजेपी के नेता उनसे नाराज रहते हैं। बीजेपी में एक गुट है जो उनसे काफी नाराज था और कहा जा रहा है कि इसी गुट की समीक्षा में था कि अगर मुकेश सहनी साथ नहीं भी होंगे तो क्या-क्या नुकसान होता, तो उसमें बड़ा नुकसान बीजेपी को दिखा नहीं। अब मैं आपको बताता हूं कैसे। दरअसल अमित शाह से हर बार मुकेश सहनी ने अमित शाह को लेकर यह कहा कि उनकी बातचीत तो अमित शाह से हो रही है, बीजेपी के छोटे नेताओं से क्यों बात करूं मैं, बीजेपी के प्रदेश नेताओं से क्यों बात करूं मैं, मैं बीजेपी में जब मेरी बातचीत ही अमित शाह से हो रही है। और ये बात बीजेपी के प्रदेश इकाई के नेताओं को बड़ी नागवार गुजरी। इतना ही नहीं, जो विधायक उनकी पार्टी से टूटे और बीजेपी में गए, वो लोग भी मुकेश सहनी की वापसी को लेकर कहा जा रहा है कि पार्टी के अंदर लगातार विरोध करते रहे। मतलब एक धड़ा लगातार उनका विरोध करता रहा कि नहीं, उनकी वापसी नहीं होनी चाहिए। दूसरी बड़ी बात ये कि मुकेश सहनी अगर आ जाते तो उन्हें टिकट कौन सा दिया जाता, किस लोकसभा चुनाव से वो खुद चुनाव लड़ते।
ये कहा जा रहा था कि मुजफ्फरपुर उन्हें दे दिया जाएगा, ये कहा जा रहा था कि उन्हें खगड़िया दे दिया जाएगा, लेकिन मुजफ्फरपुर में फिलहाल अजय निषाद को लेकर ये कहा गया कि उन उनका सीट कट नहीं रहा और अजय निषाद पार्टी के एक बड़े नेता हैं, तो ये भी कहा जा रहा था कि उनका टिकट तो हो जाएगा। इसका मतलब बीजेपी चाहती भी नहीं थी कि अजय निषाद किसी मामले में अजय निषाद की सीट फंसे। फिर बात रही खगड़िया, खगड़िया की सीट सीट शेयरिंग में एलजेपी के पास चली गई।
एलजेपी को चाहिए।
वो पहले भी एलजेपी के पास थी, पशुपति पारस गुट आउट हो रहा था, बीजेपी जान रही थी कि ये सीट चिराग पासवान को जाएगी, तो अगर चिराग को वो सीट चली जाएगी तो फिर बीजेपी उन्हें कौन सी सीट देगी। तीसरी बड़ी बात थी दरभंगा की सीट। दरभंगा की सीट को जेडीयू भी मांग रही थी और दरभंगा की सीट अगर मुकेश सहनी को दे दी जाती तो फिर जेडीयू को क्यों नहीं दी जाती, ये एक बड़ा सवाल था। जबकि सिटिंग सांसद बीजेपी के हैं गोपाल जी ठाकुर, तो वो सीट दरभंगा की भी इनके पास रहनी थी।
हम्म
सीट का एडजस्टमेंट भी मुकेश सहनी के साथ मुश्किल हो रहा था। दूसरी बड़ी बात, मुकेश सहनी निषादों के नेता हैं, नो डाउट, निषादों का वोट उनके साथ चला जाएगा, इसमें भी कोई आपत्ति नहीं। वो son of mallah हैं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन क्या वो इतना बड़ा प्रभाव लोकसभा चुनाव में डाल पाएंगे कि पार्टियों की, कैंडिडेटों की हार जीत पर असर पड़े? इसे थोड़ा आप समझिए।
हम्म
विधानसभा चुनाव में उनके काटे हुए वोट का असर होता, लेकिन लोकसभा चुनाव में असर लगभग दो से तीन प्रतिशत का है।
हम्म
जिन सीटों पर nishad voter हैं वो अगर अपना कैंडिडेट वहां दे देते हैं तो इसे आप ये मान के चलिए कि भले ही वो बीजेपी को वोट ना दे रहा हो, लेकिन बीजेपी के कुछ लोकसभा क्षेत्र को छोड़ दिया जाए तो बाकी लोकसभा क्षेत्र में जीत हार का मार्जिन काफी बड़ा है। बीजेपी ने ऐसे भी चुनाव की घोषणा के साथ ही सीट शेयरिंग के घोषणा करके एक एस तो ले लिया है।
हम्म
अब कैंडिडेट वहां अपनी फील्डिंग करने में लग गए। अब बड़ी बात ये कि ऐसे में मुकेश सहनी के वोट काटने से बहुत प्रभाव नहीं होगा। दूसरी बड़ी बात कि अब इनके साथ खुद बड़े चेहरे भी हैं, सहनी के भी चेहरे हैं जिनके पास पद है पार्टी में, बीजेपी के पास हरि सहनी। तो ऐसे में उन चेहरों के साथ, या आप कहें तो अजय निषाद, इन चेहरों के साथ बीजेपी पोल कैंपेन में जाएगी और इन वोटरों को मैनेज करेगी। क्योंकि चुनाव में एक हवा की भी बात होती है, अगर हवा ये बन गई कि फलाना नेता फलाने सीट से जीत रहा है तो हो सकता है कि एक जाति का या एक कैडर का वोट शायद स्विच कर जाए और जीते हुए कैंडिडेट को वोट देने लगे।
लेकिन सवाल ये है ना कि अब अब उनके पास क्या विकल्प है, और चूंकि आर्थिक संपन्नता की भी बात आती है और कहा जाता है कि मुकेश सहनी को अगर जैसे उधर एक पे बात नहीं बनी, हाँ,
नहीं, मैं इसका भी आपको जवाब देता हूं कि आर्थिक संपन्नता की बात, जब कोई शख्स पा, नेता पार्टी बनाता है तो उसका दायित्व तो सिर्फ ये नहीं होता है कि नेता वो हो या उसकी फैमिली के लोग हैं, उसकी कोशिश ये भी होती है कि समाज के हर वर्ग से नेता चुनकर आए और वो उसका प्रतिनिधित्व करे, पार्टी उसका प्रतिनिधित्व करे।
हम्म। हम्म।
अगर अभी आप वीआईपी की बात करेंगे तो आपको एक ही चेहरा नजर आएगा, मुकेश सहनी। वो भी मुकेश सहनी ना तो लोकसभा चुनाव जीत पाए ना ही विधानसभा चुनाव जीत पाए।
हम्म।
एमएलसी बनाए गए, वो भी शॉर्ट टर्म के लिए। एमएलसी में भी फिर से उन्हें रिपीट नहीं किया गया, मंत्री पद चला गया, वो एग्जिट कर गए। अब सवाल उठता है कि जब उन पर कोई भी पार्टी भरोसा नहीं कर रही, वो नेता भी अपने अलावा किसी और को उनकी पार्टी में उसका उदय नहीं हो रहा, क्योंकि बीजेपी जब उनके विधायक बीजेपी में गए थे तो एक आरोप ये भी लगा था कि भाई ये सुनते ही नहीं है, ये मिलते ही नहीं है, तो जब मिलेंगे नहीं, सुनेंगे नहीं तो बातचीत कैसे होगी। खैर, उसके बाद उन्होंने लगातार यात्राएं की, गंगा जल से शपथ दिलाई। अब रही बात कि संपन्न तो हैं, चुनाव भी अच्छा लड़ते हैं, लेकिन क्या चुनाव लड़ा पाएंगे, ये एक बड़ा सवाल होता है। क्या जीता पाएंगे अपने प्रभाव से, ये एक बड़ा सवाल होता है।
नहीं, मतलब अगर जैसे चूंकि एक या दो सीट, अगर चलिए एक ही सीट इस तरफ की बात हुई, चूंकि
हालांकि मैं आपको बता दूं, चूंकि सवाल पहला बीजेपी वाला था, मैंने लंबा जवाब दे दिया।
हम्म।
अभी भी ये कहा जा रहा है कि बीजेपी से उनकी बातचीत चल रही है, किसी और सिंबल से वो अपने कैंडिडेट को उतार सकते हैं, कैंडिडेट उनका, सिंबल किसी और का। यह कहा जा रहा है कि चूंकि कैंडिडेट के नामों की घोषणा नहीं हुई, चूंकि कैंडिडेट के नाम
एक मिनट, एक सेकंड, एक सेकंड, मैं स्माइल कर रहा हूं। हम्म।
चूंकि कैंडिडेट के नामों की घोषणा नहीं हुई, ऐसे में ये कहा जा रहा है कि उनकी बातचीत चल रही है और इस बातचीत में उनकी बीजेपी से बातचीत चल रही है और उन्हें एक सीट दी जा सकती है, एक सीट छोड़ी जा सकती है।
मतलब, भाजपा अपने सिंबल पे,
लेकिन यहाँ थोड़ा मुश-, हाँ, थोड़ा यहाँ मुश्किल है कि बीजेपी वो कौन सी सीट छोड़ेगी, इसीलिए उम्मीद बिल्कुल लगभग एक परसेंट से भी कम का है कि उन्हें अब एडजस्ट किया जा रहा है। आप इसे बिल्कुल नहीं के बराबर मानिए।
ठीक,
हाँ, ये चर्चा में बने रहने के लिए भी एक चर्चा दी जा रही है कि भाई हाँ, इनकी बातचीत चल रही है।
लेकिन दूसरे तरफ विकल्प खुला है और अगर सहनी दूसरे तरफ जाना चाहते हैं तो देखना दिलचस्प होगा कि
उधर विकल्प खुला है, लालू यादव से उनकी बातचीत चल रही है। ये कहा जा रहा है कि लालू यादव की तरफ से उन्हें तीन सीटें तो दी जा सकती हैं, तीन सीटों का उन्हें ऑफर दिया जा रहा है, लेकिन थोड़ी मुश्किल ये फंस गई है कि आरजेडी और कांग्रेस में कुछ सीटों को लेकर मामला फंसा है और उन्हीं में से वो सीटें मुकेश सहनी को भी चाहिए। तो यहाँ थोड़ा पेच फंसा पड़ा है कि मुकेश सहनी को अगर टिकट तीन टिकट दिया जाता है, तीन सीटें दी जाती है, एक तो उम्मीदवार कौन होगा ये उन्हें बताना होगा। दूसरा ये भी बातचीत में जो मामला फंसा पड़ा है कि वो उम्मीदवार आरजेडी का उम्मीदवार हो जो सहनी के सिंबल पे चुनाव लड़े। तो इसलिए मामला फंसा हुआ है, बातचीत चल रही है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि एक अच्छी बातचीत चल रही है और वो ज़्यादा चांसेस हैं कि वो इंडिया गठबंधन की तरफ जाकर ही चुनाव लड़ेंगे।
आपको क्या लगता है कमेंट करके हमें जरूर बताइए। और अगले 24 से 48 घंटे बहुत महत्वपूर्ण हैं, चूंकि सीट शेयरिंग के ऐलान के साथ साथ बहुत कुछ तय होना है। इंडिया गठबंधन में भी कौन से उम्मीदवार कहां से चुनाव लड़ेंगे, इस पर भी फैसला आ सकता है। मुकेश सहनी को लेकर आपका क्या कुछ कहना है हमें जरूर लिखकर बताइए। और बिहार की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए bihar tak.